आज मैं आप सबकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूं, आज खेलो इंडिया अभियान के बाद, टॉप स्कीम के बाद, टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम में बोर्डिंग, लॉजिंग, ट्रेनिंग सारा खर्चा भारत सरकार वहन करती है और जो एलीट एथलीट है उसको छह लाख रुपया साल का जेब खर्च अलग से देती है खेलने के लिए, ट्रेनिंग करने के लिए। और इसी तरह से जो डेवलपमेंट एथलीट है उसको तीन लाख जेब खर्च अलग से देती है और बाकी सारा बोर्डिंग, लॉजिंग, ट्रेनिंग देश और विदेश का सारा खर्चा भारत सरकार करती है। फिर आता है खेलो इंडिया एक्रेडिटेड एकेडमी। मान लीजिए पुलेला गोपीचंद की एकेडमी चलती है, वहां पे किसी खिलाड़ी को जाके सिलेक्शन होकर ट्रायल दिया, खेले, तो उनको पांच लाख रुपया बोर्डिंग, लॉजिंग, ट्रेनिंग के लिए और एक लाख बीस हजार रुपया जेब खर्च के लिए अलग से मिलता है। ऐसे तीन हजार खिलाड़ियों को प्राइवेट एकेडमीज में भारत सरकार फंड कर रही है ताकि पूर्व खिलाड़ी उनको अच्छी ट्रेनिंग दे सकें और भारत के लिए खेल सकें। लगभग तेईस नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बना दिए हैं, उनसठ साइट ट्रेनिंग सेंटर हैं। और आज़ादी के जब हम पचहत्तर वर्ष मना रहे थे साल पहले, तो मैंने कहा था साढ़े सात सौ हम खेलो इंडिया सेंटर बनाएंगे। आज मैं इस मंच पे कह रहा हूं साढ़े सात सौ नहीं, सात सौ पचास नहीं, एक हजार पचहत्तर, एक हजार पचहत्तर, वन थाउजेंड सेवेंटी फाइव हमने पूरे कर दिए। So that is the speed, size and scale at which we are working today. अभी बहुत आगे जाना है। राज्य की सरकारें भी अगर, क्योंकि स्पोर्ट्स इज स्टेट सब्जेक्ट, अगर राज्य की सरकारें थोड़ी मदद करेंगी, थोड़ा और अच्छा करेंगी, तो भारत जैसे देश में छत्तीस स्टेट्स और यूनियन टेरिस, यूनियन टेरिटरीज में से अगर बीस भी अच्छा कर लें तो मैं कह सकता हूं जो लक्ष्य मैंने दो हज़ार छत्तीस के लिए रखा है कि इंडिया दुनिया की पहली दस मेडल विनिंग कंट्रीज में से एक हो और दो हज़ार सैंतालीस तक हम दुनिया के पहले पांच देशों में हो जो मेडल जीतने वालों में हैं।